ने इस्तीफा मांग लिया है, अजित पवार से इस्तीफा मांग लिया है। ये बड़ी खबर आ रही है, इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। सूत्रों के हवाले से ये खबर आ रही है कि एनसीपी ने इस्तीफा मांगा है अजित पवार से। सवाल ये उठ रहा था कि क्यों नहीं निष्कासित कर दिया जाता है। अब ये खबर आ रही है शरद पवार अभी भी इस्तीफे की चर्चा से बच रहे हैं और एनसीपी ने इस्तीफा मांगा है। मनीष जी, किस तरह से व्याख्या की जाए इस खबर की?
मुझे ऐसा लगता है इसके पहले जो खबर आई थी आंचल, वो खबर ये थी कि चाची यानी शरद पवार की पत्नी प्रतिभा पवार और बहन,
मनाने गई है ये शरद पवार अभी भी इस्तीफे की चर्चा से बच रहे हैं और एनसीपी ने इस्तीफा मांगा है। मनीष जी, किस तरह से व्याख्या की जाए इस खबर की?
मुझे ऐसा लगता है इसके पहले जो खबर आई थी आंचल, वो खबर ये थी कि चाची यानी शरद पवार की पत्नी प्रतिभा पवार और बहन सुप्रिया सुले, ये सब लगे हुए हैं।
मनाने गई है।
तो कोशिश ये की जा रही है कि घर की बात जो कि सार्वजनिक हो गई थी उसे समेट लिया जाए ताकि इज्जत बची रहे। लेकिन अब मुझे ऐसा नहीं लगता कि अजीत पवार मानेंगे, क्योंकि इतना बड़ा कदम सुबह सुबह उन्होंने शनिवार को उठाया था, ऐसा लगता नहीं।
अगर ये इस्तीफा मांगा है तो जो कंफ्यूजन है लेजिस्लेटिव पार्टी के हेड होने की वो भी खत्म हो जाएगी फिर।
मुझे ऐसा लगता है कि आधिकारिक तौर पर जब तक नवाब मलिक जैसे उनके प्रवक्ता आके नहीं कहते, हमें सूत्रों के हवाले की खबर पर थोड़ा सा ध्यान देकर चर्चा करनी होगी। इसकी वजह यह है कि इस तरह की खबरें कई बार मेरी अजीत मंडोला जी से भी बात हो रही थी, राजनीतिक रिपोर्टर रिपोर्टिंग में खबरें प्लांट की जाती हैं। अजीत जी,
बिल्कुल ये हो सकता है कि प्लान खबर की गई हो। मैं बार बार इस बात को, ये अभी जैसे सवाल उठ रहा था कि आ, कौन नेता होगा उसका विधायक दल का, मैं कल एक संविधान के जो जानकार हैं उनसे मैंने बात करी थी, तो उनका कहना था कि अब जैसे नया विधायक दल का नेता चुन लिया गया है तो उसके बाद अजित पवार की ताकतें खत्म हो जाती हैं। लेकिन मैं ये देख रहा हूं लगातार इस बात का मुद्दा बन रहा है कि अजित पवार का व्हिप चलेगा। ये नहीं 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 बीजेपी देखिए नहीं नहीं
नहीं, ये बार बार बीजेपी मुद्दा बना रही है। एनसीपी, कांग्रेस और शिवसेना बिल्कुल क्लियर है। संविधान विशेषज्ञ कह रहे हैं कि ये थोड़ा ग्रे एरिया जरूर है, लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर कोर्ट के अंदर मामला जाएगा तो अजीत पवार को सही ठहराया जाएगा।
हाँ मैं वही कह रहा हूं, नहीं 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 ये नहीं कह रहा हूं, मैं वही कह रहा हूं कि अगर वो राज्यपाल का विशेषाधिकार है, अगर राज्यपाल कहता है कि भाई अगर कल ये जो है जिस दिन ये पत्र दिया गया, अगर हम उस दिन की बात को मानते हैं, गवर्नर का इसमें देखना पड़ेगा, लेकिन संविधान जानकार कह रहे हैं कि नहीं होगा ऐसा। इस बात को मैं मान रहा हूं कि उन्होंने कहा है कि ऐसा नहीं हो सकता, अब जो नया नेता बन गए वो उसको माना जाएगा। लेकिन अब ये टेक्निकल बात है, क्योंकि इसी को लेकर मुझे लगता है कि बड़ा कॉन्फिडेंस
ये गोल गोल नहीं जा सकते भाई। अजीत मंडोला जी, सिंपली मुझे ये समझा दीजिए, सिंपली मुझे ये समझा दीजिए मनीष भाई कि अगर इस्तीफे को सही मान लिया जाए इस खबर को, यानी कि इस्तीफा मांगा गया है एनसीपी द्वारा
आचल, मैं कुछ कहना चाहता हूं इस पर।
जी
अजीत पवार का, तो इसका मतलब है कि पूरा का पूरा मामला ही खत्म, ये जो चीफ वाली बात है ये खत्म हो जाएगी, कंफ्यूजन खत्म हो जाएगी।
ये खत्म हो जाएगी, जिसका कोई आधार ही नहीं, राजनीतिक दल नहीं, तो वो किस आधार से वहां पर खड़े होकर कहेगा कि मेरे साथ इतने विधायक हैं?
हाँ तो, तो किस आधार पर
तो ये स्थिति अगर ऐसी है, और जैसे कि अजीत पवार ने कहा है, जो सूत्रों के हवाले से आपने पढ़ा आंचल,
जी
हाँ,
हाँ
कि भाई कल तक के लिए उन्होंने इस बात को टाला है,
वक्त मांग लिया, फिर टालने की
टाल दिया।
वक्त तो ये साफ जाहिर करता है।
कोशिश की है। ठीक है, हमारे साथ क्या संविधान विशेषज्ञ सुशील जी जुड़े हुए हैं? अगर सुशील जी जुड़े हुए हैं तो लगातार ये बार बार बीजेपी की तरफ से कहा जा रहा था एनसीपी के विधायक दल के नेता हैं अजित पवार, उनका विप माना जाएगा, और संविधान विशेषज्ञों का कहना था कि हाँ थोड़ा सा ग्रे एरिया जरूर है इस मामले में। ऐसे में अगर उन्हें पार्टी से ही निष्कासित कर दिया जाता है, इस्तीफे की बात शुरू हो गई है, तो ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, ये कंफ्यूजन खत्म मानी जाए।
ये ये ठीक है।
देखिए, मैं एक बात स्पष्ट करना चाहूंगा कि व्हिप वैसे भी इस समय प्रोटेम स्पीकर को जो विशेष अधिकार सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, न सिर्फ ओथ दिलाने का बल्कि फ्लोर टेस्ट कराने का, तो उसमें व्हिप की जो बात है वो बिल्कुल इररिलेवेंट है इस समय में। चाहे वो व्हिप अजित पवार इशू कर रहे हो या व्हिप जो नए सी एल पी लीडर बने हैं वो इशू कर रहे हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। नंबर टू, मैं एक बात और स्पष्ट करना चाहूंगा कि whip इस समय अगर Ajit Pawar को निष्कासित कर दिया जाता है,
ये ये समझा दीजिए एक second Sushil ji, Sushil ji let's break it down into pieces. Sushil ji let's break it down into pieces, यानी कि कल जब कांग्रेस, शिवसेना और एनसीपी जाएंगे या फिर बीजेपी भी जाती है, आप कैसे कह रहे हैं कि विप की कोई मान्यता या कोई रेलेवेंस नहीं है, इसको समझा दीजिए जरा।
नहीं आंचल, इसमें एक सवाल एक नहीं सवाल इसी
एक मिनट प्लीज, उनको जवाब देने
देखिए मैं एक बात
में जोड़ा जाए,
दीजिए, क्लैरिटी लेने दीजिए पहले फिर।
कि कल प्रोटेम स्पीकर को यह पावर दिया गया है,
हम्म
कल प्रोटेम स्पीकर को यह पावर दिया गया है। अभी तक क्या होता था कि प्रोटेम स्पीकर केवल शपथ ग्रहण कराते थे और उसके बाद जो फुल फ्लेजेड स्पीकर का चुनाव होता था तो वो दायित्व उनको सौंप करके उनका जो एक एक पद है वो खत्म हो जाता था।
हम्म
लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस समय जो प्रोटेम स्पीकर बनेंगे वो केवल शपथ ग्रहण नहीं कराएंगे बल्कि वो फ्लोर टेस्ट भी कराएंगे।
हम्म ठीक।
तो उनकी उनका जो दायित्व है वो केवल फ्लोर टेस्ट कराने से रिलेटेड है। व्हिप कोई अवमानना होती है या व्हिप नहीं माना गया या व्हिप माना जाना चाहिए था या व्हिप किसका है और नहीं है, इन सारी चीजों की जो लीगैलिटी और टेक्निकलिटी है उसको प्रोटेम स्पीकर इस समय एग्जामिन नहीं करेगा।
नहीं, आप समझ नहीं रहे हैं सुशील जी, सुशील जी आप समझ नहीं रहे हैं।
तो कल प्रोटेम स्पीकर का दायित्व केवल और केवल,
दल बदल कानून का क्या
नहीं नहीं, ये दल बदल कानून, कौन डिस्क्वालीफाई हुआ, डिफेक्टर हुआ, ये तो वैसे भी बात की बात है, ये रेलेवेंट नहीं है, वो तो एब्सेंशंस भी कराई जा सकती है फ्लोर ऑफ the house पे।
का क्या होगा? हाँ
मेरा सवाल ये है कि अजीत पवार या जयंत पाटिल, किसका विप माना जाएगा कल?
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, ये सारी बातें बात की हैं
और अगर संशय ये है कि अजित पवार अभी भी विप हैं और कानूनी कागजों में हाउस के अंदर वो बदलाव नहीं हुए हैं, तो ऐसे में क्या पार्टी से निष्कासन या इस्तीफा उसका एक रास्ता है कि भ्रम खत्म हो जाए?
मैंने इस
ये
देखिए, इसको मैं चार पार्ट में डिवाइड कर देता हूं, one two three four.
हम्म
Number one में मैं ये कहना चाहूंगा कि प्रोटेम स्पीकर के इस समय में नियुक्ति का।
तो होता है और बहुमत हमारे पास है।
बट सर, लेकिन जयंत पाटिल की जगह अगर अजित पवार के पास रहता है व्हिप पावर, तो एनसीपी एम एल ए का वोट काउंट नहीं होगा।
देखिए, जब लोग सामने बैठे हुए हैं तो इसकी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है।
सर, आपको लगता नहीं लीगैलिटी प्रॉब्लम हो जाएगी?
बिल्कुल नहीं लगता है। मैं तो कहता हूं कि जिनके पास मेजोरिटी नहीं है, नैतिकता के आधार पर उन्होंने तत्काल इस्तीफा देकर बाजू होना चाहिए और बहुमत का सरकार बनाने का मौका मिलना चाहिए।
चाहे व्हिप किसी के पास भी हो, स्पीकर कोई भी हो।
वो उसकी कोई चिंता नहीं।
तो सुना आपने एकनाथ शिंदे को, वो क्या कुछ कह रहे थे मनीष भाई, आप भी बता दीजिए कुछ हिस्सा मराठी में।
ये सीधे तौर पर आत्मविश्वास से लबरेज, जैसा कि एक सौ बासठ की कल की गिनती और परेड हुई है और जो सौगंध खाई है, मुझे ऐसा लगता है एक समय इन्हीं को लेकर कयास लगाए जाते थे कि शिवसेना में अगर बीजेपी का कोई है।
हाँ, इन्हीं को खुश करने के लिए बनाया गया, वरना यही जा रहे थे शिवसेना को तोड़ते हुए।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, तो ये ये वही है।
हाँ हाँ,
मेरे ख्याल से कल पांच बजे तक न जाने और क्या घटनाक्रम ऊंच नीच और उतार चढ़ाव।
ये पता नहीं एक्चुअली में ये कई बार ये होता है ना डिस्ट्रैक्टिंग टेक्निक, पता चले सारों की नजरें एनसीपी पे और ऑपरेशन लोटस कहीं और हो गया, कुछ कह नहीं सकते हैं।
लेकिन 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 आंचल, एक बात और है, एक मजे की बात ये देखिए कि महाराष्ट्र को लेकर जो तमाशा चल रहा है उसके मंच हर पल पल बदल रहे हैं।
हाँ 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 नहीं मनीष मनीष भाई वो वो ठीक है, वो ठीक है, लेकिन आप गहरी बात को समझे नहीं जो मैं कह रही हूं कि सारे लोगों की नजरें एनसीपी पे हैं कि टूट की कगार पर है और ऑपरेशन लोटस कहीं और हो गया तो ये बहुत बड़ा सवाल होगा, क्योंकि कहा यही जाता है कि अमित शाह की सोच वहां पर शुरू होती है जहां औरों की सोच और दूरदर्शी खत्म होती है।
मंच आप देखिए, एक जे डब्ल्यू मैरियट है, एक the grand Hyatt है। जी।
गुलरेज कुछ कहना चाह रहे हैं? गुलरेज जी।
देखिए, सबसे अच्छी बात जो इस जजमेंट में आई कि सीक्रेट बैलेट नहीं होगा, तो आप देखना खुलकर जो एनसीपी के और शिवसेना के विधायक भाजपा के खेमे में आएंगे और सपोर्ट करेंगे बीजेपी को। और जिस तरह से अभी संविधान, हमारे संवैधानिक एक्सपर्ट जो हमारे बीच में थे, उन्होंने क्या कहा कि व्हिप का कोई मूल्य नहीं है, तो उस दिशा में तो हमारे लिए विन विन सिचुएशन है, क्योंकि जो लोग हमको समर्थन करना चाहते हैं खुल के समर्थन दे देंगे। नंबर एक। नंबर तो एक बात कहना चाहता हूं, जो शिवसेना वाले आज इतने ज्यादा उत्तेजित हैं, इतने उत्साहित हैं, उनको यह भी ध्यान रखना चाहिए कि आप उत्साह में उन लोगों के साथ हैं, आप राम का नाम ले लेकर इतने आगे बढ़े, और जिन लोगों ने राम को मानना ही अस्वीकार कर दिया, राम को के अस्तित्व को अस्वीकार कर दिया, उनके कंधे में बैठे हैं आज।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। सुशील जी, सुशील जी अगर आप हमारे साथ मौजूद हैं और हमें सुन पा रहे हैं तो आप अपनी बात पूरी कर लीजिए। हम ये जानना चाह रहे थे आपसे कि अजीत पवार या जयंत पाटिल, किसके व्हिप को माना जाएगा?
कि मैंने इस पूरे व्हिप के प्रोसेस को चार पार्ट पे डिवाइड किया है। नंबर वन, प्रोटेम स्पीकर जो है वो व्हिप को इस समय कंसिडरेशन करना या उसके लिए इतना बहुत ज्यादा प्रासंगिक नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने एक संक्षिप्त भूमिका प्रोटेम स्पीकर को दी है। नंबर टू, प्रोटेम स्पीकर के पास में हर दल अपने व्हिप का लेटर देगा और उस लेटर के आधार पर प्रोटेम स्पीकर का विवेक होगा, वो उसको माने या ना माने।
सर एक मिनट, एक मिनट सुशील जी,
लेकिन मानने या नहीं मानने का जो कॉन्सिक्वेंशियल इफेक्ट है वो बाद में तय होगा, वो बाद में तय होगा।
वो हम भी समझ रहे हैं सुशील जी, लेकिन आप सवाल नहीं समझ रहे हैं। अजीत पवार की चिट्ठी के ऊपर राज्यपाल ने देवेंद्र फडणवीस को मुख्यमंत्री बना दिया, अजीत पवार को डेप्यूटी सी एम बना दिया।
नंबर तीन,
अब एनसीपी कह रही है कि वो चिट्ठी जो थी वो समर्थन देना था शिवसेना को, वो चिट्ठी गड़बड़ हो गई, हमारे साथ धोखा हो गया, उन्होंने अजीत पवार को हटा दिया। आज की तारीख में आप मुझे ये बताइए कि व्हिप किसका मान्य होगा, अजीत पवार का या जयंत पाटिल का?
नहीं अभी हटाया नहीं, अभी उनको पार्टी से नहीं निकाला गया।
जी
देखिए, इसमें एक परिस्थिति ये बन सकती है कि अगर एनसीपी अजीत पवार को पार्टी से निकाल देती है तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, जो दूसरा व्हिप है वो मान्य होगा।
जी बिल्कुल वही बात, वही बात कि अल्टीमेटली जो भ्रम की स्थिति बोली जा रही है वो यही है कि अगर पार्टी से ही निष्कासित कर दिया जाए, क्योंकि मुझे लगता है कि शरद पवार ने कल ये हिंट हिंट में बात बोली, लेकिन उसके बाद ये जो इस्तीफे की बात शुरू हुई है वो इसीलिए हुई है कि हमारे विधायक जो हैं कम से कम बिखर ना जाएं और व्हिप ना मान ले, तो ये ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी।
लेकिन अगर अजीत पवार बने रहते हैं, अगर अजीत पवार बने रहते हैं।
आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हेडलाइंस पर।